सामना करने के लिए और अधिक प्रधप्रभावी माध्यम बन करके उबहेगा फ्रेंट्स में न्यू डवलप्मेंट बैंड के अध्यक्ष हर एक्सलेंसी दिल्मा रुशेव का अविनंदन करता हूँ पिछले दस वर्सों में यह बैंक ग्लोबल साउथ के देशों के विकास के लिए महत्वपुर्ण विकल्प के रूप में उभर रहा है भारत के गिफ सीटी के साथ साथ अफ्रिका तता रूस में रिजिनल सेंटर्स के खुलने से इस बैंक की गतिविधियों को बल मिला है और लगभग 35 बिलियन डॉलर के डवलप्मेंट प्रोजेक्ट सेंक्शन किये गए हैं एंडीबी को डिमांड डिवन सिध्धान पर काम करते रहना चाहिए और बैंक अविस्तार करते हुए लॉंग टम फाइनांशल सस्टेनेबिलिटी हेल्दी क्रेडि रेटिंग और मार्केट एक्सेस सुनिष्टित करने पर प्राथफिक्ता रहनी चाहिए फ्रेंट्स नए स्वरूप में ब्रिक्स 30 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा बड़ी एकोनॉमिक है हमारे आर्थिक सहीयो को बढ़ाने में ब्रिक्स बिजनेस कांसिल और ब्रिक्स विमेन बिजनेस एलाइंस की विशेद भूमिका रही है इस वर्ष बिक्स के अंदर डॉली ट्यो रिफॉर्म्स ट्रेड फैसिलिटेशन इन एग्रिकल्चर रेजिलियन सप्लाई चेंज इकॉमर्स और स्पेशल एकोनॉमिक जोन को लेकर जो सहमती बनी हैं उससे हमारे आर्थिक सहीयो को बल मिलेगा इन सब पहलों के बीच हमें स्मॉर और मीडियम स्केल इंडिस्ट्री के हितों पर भी फोकस करना चाहिए मुझे खुसी है कि 2021 में भारत की अध्रिता के दोरां प्रस्तावीत ब्रिक्स स्टार्टप फोरम इस वर्ष लॉंच किया जाएगा भारत द्वारा दिया गया रेलवे रिसर्ट नेटवर्क का इनिशेटिव भी ब्रिक्स देशों के बीच लॉजिस्टिक और सप्लाई चेन कनेक्टिविटी बढ़ाने में एहम भूमी का निभा रहा है इस साल ब्रिक्स देशों में यूनीडों के साथ मिलकर इंडस्टिव 4.0 के लिए स्किल वर्कफोस तैयर करने पर बनी सहमती बहुत ही महत्पपूर्ण है 2022 में लॉज किया गया ब्रिक्स वैक्सीन आरेंडी सेंटर सभी देशों की स्वास्त सुरक्षा बढ़ाने में मदद कर रहा है हमें डिजिटल हेल्ट में भारत का सफन अनुभव ब्रिक्स पार्टनर्स के साथ साजा करने में खुशी होगी फ्रेंड्स, क्लाइमेट चेंज हमारी साजी प्राफिक्ता का विशय रहा है रूश की अध्यक्सा में ब्रिक्स ओपन कार्बन मार्केट पार्टनर्सिप के लिए बनी सहमति का स्वागत करता है भारप में भी ग्रीन ग्रोथ, क्लाइमेट रेजिलियन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन टांजिशन पर विशेश रुप से बल दिया जा रहा है इंटरनेस्टर सोलार अलायंस, कोईलिशन पर डिदास्टर रेलिजन इंफ्रासेक्टर, मिशन लाइफ यानि लाइफ स्टाइल फर एन्वार्मेंट एक पैड मा के नाम जैसे इनिशेटिव लिए गए है पिछले वर्स कॉप 28 के दोरान हमने ग्रीन क्रेडी जैसे महत्वपूर्ण पहल की शुरुवात की मैं ब्रिक्स पार्टर्स को इन इनिशेटिव से जुड़ने के लिए आमंतरित करता हूँ ब्रिक्स के सभी देशों में इन्फ्रास्रक्टर के निर्मान पर विशेश रुप से बल दिया जा रहा है भारत में मल्टी मोडल कनेक्टिविटी को तेजी से बढ़ाने के लिए हमने गतिशक्ती पॉर्टल बनाया है इससे इन्फ्रास्रक्टर विकास के लिए इंटिग्रेटर प्लानिंग और इंप्लिमेंटेशन में मदद मिली है और लोजिस्टिक कोस्ट कम हुई है हमारे अनुभव आप सभी के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी प्रेंट्स ब्रिक्स देशों के बीच फाइनांचियल इंटिग्रेशन बढाने के लिए प्रयासों का हम स्वागत करते हैं